नमस्कार, आप देख रहे हैं PUBLIC LIVE NEWS और आपके साथ हूं राजेश विश्वकर्मा। एक बड़ी खबर की शुरुआत करते हुए आपको बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा अग्निपथ स्कीम को जो है देश के युवाओं के सामने एक नया सरकार ने रखा था, लेकिन उस अग्निपथ स्कीम का जो है युवा विरोध कर रहा है। पूरे देश में जो है जिस तरह से हलचल मचा हुआ है, कहीं ना कहीं सरकार इस बात पर जो है ज़रूर अब सोच में पड़ गई है, क्योंकि केंद्र सरकार में तमाम जो है जिस प्रकार अग्निपथ स्कीम को लॉन्च किया गया था, कहीं ना कहीं युवाओं में एक नई उम्मीद जगी होने की बात जो है केंद्र सरकार ने इसमें बताया था। लेकिन जो आज के जो युवा हैं वो इस बात को लेकर जो है कहीं ना कहीं अपने अलग पथ पर चल चुके हैं, क्योंकि हर जगहों पर जो है कहीं ना कहीं युवा जो है आज मैदान में उतर गए हैं, कहीं ना कहीं रेलवे को निशाना बना रहे हैं या बस स्टॉप को निशाना बना रहे हैं। कई अन्य जिलों शहरों में पूरी तरह से इसका जो है माहौल पूरी तरह से ख़राब हो चुका है। अब देख खास बात इसमें क्या है कि अग्निपथ स्कीम कितना युवाओं के लिए बेहतर है, ये जानने के लिए आ, इसमें हम सूरत में और हमारे साथ जो है आ, हरेन गांधी यहाँ पर मौजूद है, हमारे साथ खुद जुड़ने वाले हैं क्योंकि वो एयरफोर्स रिटायरमेंट है। ऐसे में कहीं ना कहीं युवाओं को ये स्कीम क्यों पसंद नहीं आ रही है, क्या वजह है, क्यों युवा भड़के हुए हैं, क्यों सरकार की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ये सारी जो प्रश्न है ये हम उनसे करेंगे। तो हमारे साथ जो है हरेन गांधी और जुड़ चुके हैं। हरेन भाई, सबसे पहले जय हिंद और PUBLIC LIVE में आप, आपका स्वागत है। केंद्र सरकार की जो अग्निपथ स्कीम है, सरकार ने युवाओं के लिए एक नई उम्मीद लेके आई थी कि युवा जो है इसमें जुड़ेंगे और उसका लाभ लेंगे, लेकिन जो आज पिछले दो दो तीन दिन से चल रहा है अलग अलग राज्य के अंदर, अलग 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 शहरों के अंदर, कहीं रेलवे को निशाना बनाया जा रहा है, कहीं जो है सरकार की प्रॉपर्टियों को जलाया जा रहा है, क्या वजह है? क्या अग्निपथ स्कीम जो है वो युवाओं के लिए बेहतर नहीं है?
मैं बहुत ही अच्छी तरह से समझ सकता हूँ, जानता हूँ कि ये जो स्कीम है ये सही में युवाओं के लिए बहुत अच्छी स्कीम है। तीन चार दिन से जो युवाओं में जो रोष है, जो कहीं ना कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग है, इसका रीज़न एक ही है कि हमारे जो युवा लोग हैं इनको कहीं ना कहीं मिसगाइड किया गया है, या तो वो ये जो अग्निपथ स्कीम है वो पूरी समझे नहीं है। अगर वो पूरी तरह समझते तो शायद ये रोष नहीं होता। जो बच्चे आज आजकल हमें रेलवे स्टेशन पे, बस स्टैंड पे और हाईवे पे गवर्नमेंट प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाते हुए देख रहे हैं, वो बच्चों को एक्चुअली आजकल हमें रेलवे स्टेशन पे, बस स्टैंड पे और हाईवे पे गवर्नमेंट प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाते हुए देख रहे हैं, वो बच्चों को एक्चुअली तो इतनी अच्छी स्कीम आने के बाद ग्राउंड पे दौड़ते हुए नज़र आने चाहिए थे। बट मुझे एक पूर्व सैनिक होते हुए मुझे दुख हो रहा है कि ये बच्चे कहीं ना कहीं पूरी स्कीम को अच्छी तरह समझे नहीं हैं।
और ना समझ में और किसी के मिस डायरेक्शन में ये लोग ये सब काम कर रहे हैं। एक्चुअली जो बंदे गवर्नमेंट प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, मुझे उन सब पे डाउट है कि अगर आप अभी से इतनी इनडिसिप्लिन सिखा रहे, दिखा रहे हो, तो क्या आप सही में, मुझे आप पे डाउट है कि आप उस गवर्नमेंट जॉब जहाँ पर डिसिप्लिन एक कोर होती है, कोर सब्जेक्ट होता है, आप उसके लायक भी हो या नहीं। मैं हर एक यूथ को बोलता हूँ कि ये जो अग्निपथ स्कीम है बहुत ही अच्छी है और इसके लिए मैं एक आपको एक छोटा सा मैथमेटिक्स बताना चाहता हूँ कि सपोज़ आप समझ लीजिए कि एक गांव में दो दोस्त है, दो दोस्त दसवीं इस 2022 की एग्ज़ाम में इन्होंने दसवीं पास किया। अभी नंबर ए है, जो एक लड़का है वो अग्निवीर बनता है, मेहनत करके ग्राउंड में नाइकी हाईवे और रेलवे स्टेशन पे जाके मस्ती करता है, जलाता है, बट वो ग्राउंड पे जाता है, पसीना निकालता है और अग्निवीर की जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो पास करता है और आर्मी नेवी या एयरफोर्स में ज्वाइन करता है। एक दूसरा लड़का है जो उसका दोस्त, उसके साथ ही दसवीं पास हुआ था, वो उसको लगता है कि अग्निपथ स्कीम अच्छी नहीं है तो मैं आगे पढ़ाई करता हूँ। वो बारहवीं पास करता है, दो साल अपनी माँ बाप के जो पैसे हैं वो हार्ड अर्न मनी है उसको यूज़ करता है, वो ज्वाइन करता है बारहवीं, बारहवीं में बड़ी मेहनत करता है, वो पास होता है और अगर अच्छे मार्क नहीं आए तो वो ग्रेजुएशन करता है। सपोज अच्छे मार्क आ गए, मान लिया कि वो होशियार लड़का था, अच्छे मार्क आ गए और वो इंजीनियरिंग करता है। अब जो इंजीनियरिंग करने के लिए कम से कम चार साल चाहिए, तो दो साल बारहवीं के लिए, उसके ऊपर चार साल इंजीनियरिंग के लिए, तो 2028 में वो इंजीनियर बनेगा और 28 में वो अपनी पहली नौकरी ढूंढने का ट्राई करेगा। एज ऑफ टुडे अगर एक इंजीनियर बच्चा बाहर नौकरी ढूंढने जाता है तो उसको आठ या दस हज़ार रुपया ही पहले ऑफर किया जाता है। अभी वो जो लड़का जो दसवीं के बाद अपनी स्कीम को अच्छी तरह समझ के, फेथ रख के, खुद के ऊपर विश्वास रख के, नहीं कि चार साल के बाद मैं क्या करूँगा, चार साल की उसको खुद कॉन्फिडेंट हो गए, उसने मेहनत किया, अग्निवीर बना, चार साल गवर्नमेंट में जॉब किया। फ़ायदा ये हुआ कि उसको कम से कम सोलह लाख रुपए के आसपास, पहले साल तीस हज़ार, फिर तैंतीस हज़ार, तीसरे साल छत्तीस हज़ार पाँच सौ और चौथे साल में चालीस हज़ार, देखा जाए तो करीब सोलह लाख से भी ज़्यादा उसको चार साल में पेमेंट भी नहीं। एक तरफ वो लड़का बारहवीं और इंजीनियरिंग करके पापा के सोलह से बीस लाख रुपया खर्च करता है, दसवीं के बाद जो अग्निवीर बना उसने ये चार साल के अंदर कम से कम सोलह लाख के आसपास तो पेमेंट लिया और जब नौकरी से निकलता है, जब रिलीज़ होता है तो उसको ग्यारह हज़ार ग्यारह लाख इकतीस हज़ार और मिलते हैं। इसके साथ ये पैसे तो कमाता ही है, मिलते ही है। ये चार साल में उसको जो मिलता है वो एक डिसिप्लिन लाइफ सीखने को मिलती है। नंबर टू, उसको जो मिलता है स्किल सर्टिफिकेट, वो लड़के ने दो साल मेहनत करके, पढ़ाई करके, माँ बाप के पैसे खर्च करके बारहवीं किया, ये लड़के ने चार साल पेमेंट लेके, गवर्नमेंट से पेमेंट लेके, और गवर्नमेंट खुद उसको बारहवीं का सर्टिफिकेट तो ऐसे भी दे रही है, और उसके बाद उसको मल्टी स्किलिंग का सर्टिफिकेट मिलता है। और गवर्नमेंट ने और बहुत सारी मिनिस्ट्री ने ये एश्योरेंस दिया हुआ है कि अगर आप अग्निवीर बने और जब आप रिटायर्ड होके आएंगे तो आपको सी ए पी एफ जो central arm arm police forces है, उसमें कोस्ट गार्ड के अंदर, मैरीटाइम के अंदर जो मर्चेंट नेवी है, कोस्ट गार्ड में, ये सभी जगह पे इनको टेन परसेंट का एक स्पेशल जूती भी वैकेंसी उसमें रिलीज़ होगी, इसमें टेन परसेंट अग्निवीरों को दिया जाएगा। बहुत सारे कॉरपोरेट कॉरपोरेट हाउसेज है, इनको फ़ायदा होगा और ऊपर से आपको इतना पैसा मिल रहा है। तो आप युवा है, आप तो सर अगर 22 में ज्वाइन किया, 26 साल में आप रिटायर्ड हो जाएंगे, 26 साल में तो आपका खून अभी भी गर्म होगा। तो इस गर्म खून के साथ और मल्टी स्किलिंग के साथ, और जब आपने चालीस हज़ार रुपया वो आपकी लास्ट ड्रॉन सैलरी होगी, तो कौन आपको मना करेगा? एंड अगर आपको खुद में विश्वास नहीं है तो तो ऊपर वाला भी कुछ नहीं कर सकता। वो लड़का 28 साल में नौकरी ढूंढेगा, ये लड़का 26 साल में कम से कम 25-26 लाख रुपया कमा के एक बहुत अच्छी अमाउंट अपने साथ लेके दुनिया में बाहर आएगा। तो मैं नहीं मानता उसको नौकरी की कमी होगी, उसके पास इतने स्किल हो गए, वो खुद कुछ बिजनेस भी कर पाएगा। एंड गवर्नमेंट ये भी चेक कर रही है कि इनको इंटरप्रेन्योरशिप लोन भी कैसे दे दी जाए। तो जो अग्निवीर है, तो मैं समझ रहा हूँ उसके मुंह में दो नहीं बट पाँच पाँच काजू कतली और दो हाथ में दो दो लड्डू है। मैं मानता हूँ।
हिरन भाई, खास करके बात करें तो जो है तीनों जो सेना है उन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया है कि अग्नि जो ये स्कीम है ये रद्द नहीं हो सही होगी और इसके बाद जो है इसका प्रयोग जो है जल्द सरकार करने वाली है। जो वैकेंसी है वो भी शुरू करने वाले हैं और जो एज है उसको बढ़ाकर तेईस तक जो है वो सरकार ने कर दिया है। आपको लगता है इतनी सारी केंद्र सरकार जो है माननीय श्री प्रधानमंत्री जो है इसके पीछे जो है पिछले कई सालों से लगातार जो युवाओं के लिए जो नई नई स्कीमें ला रहे हैं, तो युवा क्यों समझने के लिए तैयार नहीं? क्या आपको लगता है इसमें कोई पॉलिटिकल स्टंट है या फिर युवाओं के अंदर सोच की जो होनी चाहिए, जो सोच होनी चाहिए, स्किल्स होनी चाहिए, जो उनका एक देखने का नज़रिया होना चाहिए, क्या लगता है कि उन बच्चों के अंदर जो वैकेंसी है वो भी शुरू करने वाले हैं और जो एज है उसको बढ़ाकर तेईस तक जो है वो सरकार ने कर दिया है। आपको लगता है इतनी सारी केंद्र सरकार जो है माननीय श्री प्रधानमंत्री जो है इसके पीछे जो है पिछले कई सालों से लगातार जो युवाओं के लिए जो नई नई स्कीमें ला रहे हैं, तो युवा क्यों समझने के लिए तैयार नहीं? क्या आपको लगता है इसमें कोई पॉलिटिकल स्टंट है या फिर युवाओं के अंदर सोच की जो होनी चाहिए, जो सोच होनी चाहिए, स्किल्स होनी चाहिए, जो उनका एक देखने का नज़रिया होना चाहिए, क्या लगता है कि उन बच्चों के अंदर इस तरह की कोई ना कोई दिशाएं चेंज किया है उनका?
सी, आपने बहुत ही अहम प्रश्न पूछा कि सही में युवाओं क्या इसको समझ नहीं रही है, क्या है। मैं दो चीज़, मैं फौजी हूँ, मैं राजरमत को, POLITICS को नहीं जानता हूँ, बट कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है, मैं अपने आप को कन्विंस कर रहा हूँ अभी कि इतनी अच्छी स्कीम होने के बावजूद भी जिस तरह से वो जो विरोध पक्ष जिस तरह से चिल्ला रहा है, यूथ को मिसगाइड कर रहा है, इतनी अच्छी स्कीम के बारे में उसके फ़ायदे नहीं, बट कहीं ना कहीं ना होने वाले नुकसान को भी नुकसान बता के इनको मिसगाइड किया जा रहा है। तो मैं मानता हूँ कि ये बहुत बड़ी राजनीति है और जो युवा लोग होते हैं इनका खून गर्म होता है, थोड़ा सा बोलने से वो कहीं ना कहीं अपना सोच है वो डाइवर्ट कर लेते हैं। तो यही चीज़ हुआ है, जो युवा, जितने युवा अभी ये जो आक्रोश फैला रहे हैं ना, मैं गारंटी के साथ देता हूँ उससे चार गुना युवा अभी ये जो स्कीम आ गई है, मुझे पता है कि लोग अभी ग्राउंड पे ऑलरेडी आ चुके हैं और मेहनत कर रहे हैं। एंड सरकार ने बहुत अच्छा नियम लिया है कि जो भी युवा गवर्नमेंट को प्रॉपर्टी पहुंचाते हुए जो पाए जाएंगे, जो डॉक्यूमेंटेड हो गए, इनको तो मैं मानता हूँ कि they are indiscipline youth, misdirected youth है, उनको तो फौज में रहने लायक वो है नहीं और इनको मौका भी नहीं मिलना चाहिए। दूसरी चीज़ आपने बोला कि ये क्यों गलतफहमी है, तो बात ये है कि लोगों को ये लगा कि सिर्फ पच्चीस टका लोगों को ही पहले हंड्रेड परसेंट को परमानेंट किया जाता था, अभी सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट को परमानेंट किया जाता था। बट इन्होंने रियल में गणित समझा नहीं है। हर साल आठ से दस हज़ार फौज में लोग भर्ती होते थे और वो सभी को परमानेंट किया जाता था अगर वो पास हो जाते हैं। अभी भर्ती कितनी आई है? फोर्टी सिक्स थाउजेंड। तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड का twenty five thousand, twenty five percent गिनो, वो भी जो रेगुलर भर्ती होती थी करीब दस से पंद्रह, दस, आठ या दस हज़ार की, उससे तो ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा ही है, ग्यारह से बारह हज़ार लोग भर्ती हो रहे हैं। तो रेगुलर जो भर्ती हो रहे थे उससे तो ज़्यादा ही भर्ती हो रहे हैं। अब बाकी जो छत्तीस हज़ार है इनको और फ़ायदा हुआ। आप ये सोचिए, पहले जो फौज में भर्ती होते थे तो करीब दस से बारह हज़ार और उनके माँ बाप को ही फ़ायदा होता था, अभी चालीस हज़ार को ये फ़ायदा हो रहा है। तो आप ये देखिए कि जो बाकी छत्तीस हज़ार को जो मौका नहीं मिलने वाला था, ये हमारी गवर्नमेंट ने ये सोच के इनको भी मौका दिया। और इससे सिर्फ ऐसा नहीं कि फौज को फ़ायदा है, सबसे ज़्यादा फ़ायदा अग्निवीर दूर करना चाहते हैं, सिर्फ यंगस्टर को लेना चाहते हैं। बट बात ये है कि जो स्किल अभी हमारे भारत देश के साथ सबसे पॉजिटिव बात ये है कि हमारे जो, हमारे पास जो यूथ है, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा एवरेज जो यूथ है वो हमारे पास है। बट सबसे बड़ी दुख की बात यह है, आप सब लोग मेरे साथ एग्री करो ना करो, बट आप मानते तो हो कि हमारे साथ जो यूथ है वो सही में इतना ज़्यादा एक्टिव या सही दिशा में जाने वाला यूथ नहीं है। मैं सबको ये नहीं कर रहा हूँ, बट ये जो मैं आजकल मीडिया में देख रहा हूँ उससे लग रहा है कि ये मिसडायरेक्टेड यूथ है एंड कहीं ना कहीं लेजी यूथ है।
अगर आप चार साल के बाद क्या करोगे, इतना सारा पाके अगर आपको चिंता हो रही है तो कहीं नहीं कहीं आपको अपने में वो दम नहीं दिखाई दे रहा, कहीं ना कहीं आप में वो खुद का विश्वास की कमी है, इसीलिए आपको ये खुद पे डाउट कर रहे हो। अगर चार साल के बाद आप क्या करोगे, ये दिमाग, ये सवाल आप में आता है, तो वो डाउट सरकार के ऊपर नहीं है, सिस्टम के ऊपर नहीं है, बट आप अपने ऊपर डाउट करो, ऐसा मैं मानता हूँ।
हिरेन भाई, खा, खास करके लास्ट सवाल आपसे है कि आज के युवा जो अलग रास्ते पर चल रहे हैं, जो सरकारी संपत्तियों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, रेल रेलवे को जो है आग के हवाले कर रहे हैं, कहीं ना कहीं ये पैसा सरकार किसके पास से निकालेगी ये युवाओं को नहीं पता है, क्योंकि उनका ही परिवार जो है टैक्स पे करता है, उसी के पैसे से सारी सरकारी संपत्तियां बनाई जाती हैं। क्या इसको समझना आज के युवाओं के लिए ठीक नहीं है? जो समझना नहीं पा रहा
मैं अप्रिशिएट मैं आपके क्वेश्चन को अप्रिशिएट करता हूँ कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा। अगर मैं हर एक युवा को बोलता हूँ आपको प्रोटेस्ट करना है ना, तो एक काम करिए, खुद के व्हीकल रास्ते पे लाके जलाइए। अगर आपको गवर्नमेंट प्रॉपर्टी को क्यों नुकसान पहुँचा रहे हो, आपके पास भी तो प्रॉपर्टी है, उसको जला के प्रोटेस्ट करिए, तो मैं मानता हूँ कि सही में आप प्रोटेस्ट कर रहे हो। मैं जो भी युवा प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मैं आपसे ये प्रॉमिस लेना चाहूँगा कि अगर आपको ये अग्निवीर अग्निवीर नहीं बनना है, ये स्कीम अच्छी नहीं लग रही है, तो जब आर्मी नेवी एयरफोर्स इसको बहुत ही कम समय में इसको रिलीज़ करने जा रही है, तो मैं आपका वो दम देखना चाहता हूँ कि आप उसके लिए अप्लाई ना करें। मैं मानता हूँ
क्या करना चाहिए आज के युवाओं को, क्या करना चाहिए जो
आज के युवा को सिर्फ एक करना चाहिए, ये railway station, bus stand, highway और ये सब छोड़ के आप सब लोग आज शाम से या कल सुबह से ग्राउंड पे आ जाइए, आप मेहनत करिए, सरकार में विश्वास रखिए, खुद में सरकार से ज़्यादा खुद में भी विश्वास रखिए। मैं आप लोगों के ये पूछना चाहता हूँ कि सौ में से सौ बच्चों में से पच्चीस लोग परमानेंट हो गए, क्या आप, आपको अपने पे इतना विश्वास नहीं है कि आप वो पच्चीस लोगों पे आप आएंगे? आप सब लोगों में क्या इतनी कमी है? आपको खुद में आप पे वो क्या है नहीं दम, क्या वो पच्चीस टका में आ जाओगे? तो मैं बोल रहा हूँ कि बच्चे लोग, आपको आप थोड़ा भी मिसगाइड नहीं होइए, खुद पे विश्वास रखिए, ऊपर वाले पे विश्वास रखिए और गवर्नमेंट की ये जो स्कीम है उसका फ़ायदा उठाइए। ये बहुत ही पॉजिटिव स्कीम है, हर एक बच्चों को मैं आशीर्वाद देता हूँ, मैं आपको गुड विशेष देना चाहता हूँ कि आप उसके लिए अप्लाई ना करें। मैं मानता हूँ
क्या करना चाहिए आज के युवाओं को, क्या करना चाहिए जो?
आज के युवा को सिर्फ एक करना चाहिए, ये railway station, bus stand, highway और ये सब छोड़ के आप सब लोग आज शाम से या कल सुबह से ग्राउंड पे आ जाइए, आप मेहनत करिए, सरकार में विश्वास रखिए, खुद में सरकार से ज़्यादा खुद में भी विश्वास रखिए। मैं आप लोगों के ये पूछना चाहता हूँ कि सौ में से सौ बच्चों में से पच्चीस लोग परमानेंट हो गए, क्या आप, आपको अपने पे इतना विश्वास नहीं है कि आप वो पच्चीस लोगों पे आप आएंगे? आप सब लोगों में क्या इतनी कमी है? आपको खुद में आप पे वो क्या है नहीं दम, क्या वो पच्चीस टका में आ जाओगे? तो मैं बोल रहा हूँ कि बच्चे लोग, आपको आप थोड़ा भी मिसगाइड नहीं होइए, खुद पे विश्वास रखिए, ऊपर वाले पे विश्वास रखिए और गवर्नमेंट की ये जो स्कीम है उसका फ़ायदा उठाइए। ये बहुत ही पॉजिटिव स्कीम है, हर एक बच्चों को मैं आशीर्वाद देता हूँ, मैं आपको गुड विशेष देता हूँ कि ये सब नाटक और ये विरोध, ये प्रोटेस्ट छोड़िए और सही मायने में कल से मेहनत करना शुरू कर दीजिए।
ग्राउंड पे आ जाइए, हम पूरे पूर्व सैनिक तैयार हैं आप सबको गाइड करने के लिए, ट्रेन करने के लिए, मेहनत करवाने के लिए। एंड मैं चाहूँगा कि अगर आपने अग्निवीर बन गए तो वो आपकी ज़िंदगी का सबसे अहम और सबसे पॉजिटिव डिसीज़न होगा। और ये हर एक चीज़ का पता आज नहीं चलता, बट चार साल के बाद आपको पता चलेगा कि सही में आपने जो डिसीज़न लिया था बहुत अच्छा लिया था। I wish you all the best.
Thank you so much for Hiren Gandhi साहब, आपका खूब खूब आभार PUBLIC LIVE में जुड़ने के लिए। आ, तो खास करके आज हम जो PUBLIC LIVE की जो मुहिम है, आ, जो देश के अंदर अग्निपथ जो स्कीम आ, सरकार ने, केंद्र सरकार ने लाई है युवाओं के लिए, कहीं ना कहीं युवाओं के लिए एक बेहद साबित होगी। आज के दिन जो भी युवा प्रोटेस्ट कर रहे हैं, सरकारी प्रॉपर्टी को जला रहे हैं और जो उनकी जो दिशा है वो वहाँ से चेंज कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एक सेना में जाने के लिए जो कॉन्फिडेंस लेवल होना चाहिए, जिस दिशा में उनको आगे बढ़ना चाहिए, वो रास्ता भटक चुके हैं। तो वो रास्ता ना भटके, यही देश के हर एक पेरेंट्स से अपील की जाती है कि अपने पुत्रों को, अपने उन नौजवान बेटे को उस रास्ते से ना भटकाएं, उनको सही दिशा में प्रोटेस्ट कराएं। किसी प्रॉपर्टी को नुकसान ना करते हुए भी प्रोटेस्ट किया जा सकता है। तो प्रोटेस्ट करना जरूरी नहीं है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है उस अग्निपथ स्कीम को समझना ज़रूरी है। अगर आप समझते हैं तो ज़रूर आपको समझ में आ जाएगा कि अग्निपथ स्कीम क्या है और इसके फ़ायदे क्या है। तो ज़रूर समझे, और ना समझे तो इसका प्रोटेस्ट जो है आपको करते करते उसको समझ जरूर आ जाएगा कि केंद्र सरकार की अग्निपथ स्कीम क्या है, इसके पीछे का फ़ायदा क्या है और आगे चल के इसका बेनिफिट आपको क्या मिलेगा। सूरत से राजेश विश्वकर्मा।